नमस्कार। मोदी परेशान, अमित शाह हैरान, जिसकी नहीं थी किसी को भनक, जब सो रहा था हिंदुस्तान। बोलिविया में हो गया कुछ ऐसा, जब सो रहा था पूरा हिंदुस्तान, तब दुनिया में एक ऐसा देश था जिसमें हलचल हो रही थी। हलचल भी ऐसी जिसने भी देखी वो सहम गया। आप सोच रहे होंगे कि ऐसी हलचल जिससे पूरा देश हिल गया। आपको बता दें कि फौज जब कभी अपनी मनमानी पर उतर आए तो तख्ता पलट का डर उस देश की सरकार के सपनों में भी डराने लगता है। ऐसा हो रहा था दुनिया के छोटे से देश बोलिविया में, जब राष्ट्रपति के घर टैंक लेकर पहुँच गई पूरी फौज। छोटे से देश में टूटी ऐसी आफत कि मोदी भी पूरी रात सो नहीं पाए। एस जयशंकर भी रात भर हालात पर नजर बनाए हुए थे। इधर देश में ओवैसी फिलिस्तीन जिंदाबाद के नारे लगा रहा था। ओवैसी के बयान पर पूरे देश में बवाल मचा था। उधर अमित शाह की टेंशन एक देश में लोकतंत्र को बचाने पर थी। पीएम मोदी भी इस तख्तापलट की कोशिश पर नजर बनाए हुए थे। 26 जून भरी दोपहरी में साउथ अमेरिका के दक्षिण मध्य में एक देश है बोलिविया, जिसमें राष्ट्रपति लुई आर्से की वामपंथी सरकार है। देश में सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा था कि अचानक ऐसा हुआ कि बात तख्ता पलट तक आ गई। तो हम बता दें कि अचानक नहीं हुआ, सेना और सरकार के बीच में जब मन मुटाव हो जाता है तब तख्ता पलट होने की सबसे प्रबल संभावना होती है। पाकिस्तान और तख्ता पलट का तो चोली दामन का साथ है। पाकिस्तान के हुक्मरानों को तो तख्ता पलट की आदत सी हो गई है, लेकिन बोलिविया की वामपंथी सरकार को तख्ता पलट का एहसास पहली बार ही हो रहा था। अगर उनको एहसास होता तो पाकिस्तान के हुक्मरानों से पहले बात ही कर लेती। खैर, ये तो कहने वाली बात है, लेकिन सच तो ये है कि जिस पर गुजरती है उसको ही पता चलता है कि उस पर क्या गुजर रही है। बात करते हैं बोलिविया के राष्ट्रपति लुई को समझ नहीं आ रहा था कि इस तख्ता पलट से कैसे निपटा जाए। तब उन्होंने ऐसा फैसला लिया जो तख्ता पलट को रोकने में अहम भूमिका निभाई। राष्ट्रपति ने राष्ट्र को संबोधित किया और नागरिकों से अपील की कि वो आर्मी के खिलाफ सड़कों पर उतर आए। फौज की कई हथियारबंद टुकड़ियाँ राष्ट्रपति के पैलेस में घुस गईं। पैलेस में चारों तरफ अफरा तफरी का मंजर था। गाड़ी में आगे बैठे थे पूर्व सेना प्रमुख जनरल जुआन होजे जूनिया। फिर ऐसा अचानक क्या हुआ कि गाड़ियाँ और सैनिक पीछे हट गए। राष्ट्रपति आर्से ने इसे तख्ता पलट की कोशिश बताया और जनरल जूनिगा को गिरफ्तार कर लिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि पूर्व सेना प्रमुख जनरल जुआन के तख्ता पलट के मंसूबों पर पल भर में पानी फिर गया। आपको बता दें कि जब सेना की टुकड़ी ने विद्रोह कर दिया तब राष्ट्रपति लुई ने लोगों के नाम वीडियो संदेश जारी किया। इसमें लोगों से लुई ने इमोशनल अपील की कि वो फौज के खिलाफ सड़कों पर उतर जाए। वीडियो में आर्से के साथ उनके मंत्रिमंडल के सदस्य थे। उन्होंने अपनी बाईं मुट्ठी में हवा में उठाकर नारे लगाए, बोलिविया के लोग अमर रहे, लोकतंत्र अमर रहे।
बोलिविया के विदेश मंत्री सेलिंडा सोनसा लुंडा ने भी वीडियो जारी किया। कुछ सैन्य इकाइयों ने लोकतंत्र, शांति और राष्ट्रीय सुरक्षा पर हमला किया है। केवल सरकार के लोग ही नहीं, देश के पूर्व राष्ट्रपति इवो मोरालेस ने भी राष्ट्रपति भवन के दरवाजों पर सैनिकों के घुसने की निंदा की। खास बात तो यह है कि 2019 में मोरालेस को खुद देश छोड़कर भागना पड़ा। एक तख्तापलट की वजह से ही आरसे के राष्ट्रपति चुने जाने के बाद वो वापस लौटे। फिर क्या था, लाखों लोग सड़कों पर उतर आए। अपील और चेतावनियों का असर ये हुआ कि आरसे के सैकड़ों समर्थक हाथ में बोलिविया का झंडा लेकर लहराते हुए, अपना राष्ट्रगान गाते हुए और नारे लगाते हुए महल के बाहर पहुँच गए। एसोसिएटेड प्रेस के इनपुट्स के मुताबिक जब सैनिक अराजकता फैला रहे थे, जुनिगा महल के गलियारे में घुसे और आरसे के आमने सामने आ गए। आरसे ने जनरल जुनिगा को कहा, मैं आपका कप्तान हूँ और मेरा हुक्म है कि आप सैनिकों को पीछे हटा ले। इसके बाद जनरल जोस सांचेज सामने आए, जिन्हें एक दिन पहले जुनिगा की जगह सेना प्रमुख नियुक्त किया गया। नारों और तालियों के बीच उन्होंने राष्ट्रपति महल में एक मंच से कहा, मैं सड़क पर सभी तैनात कर्मियों को हुक्म देता हूं कि वो वापस लौट जाएं। सड़कों पर समर्थकों की भीड़ बढ़ती ही जा रही थी। कुछ देर बाद मुरिलो प्लाजा से हथियारबंद गाड़ियाँ निकलती देखी गई। जनरल जुआन जोस जुनिगा को गिरफ्तार कर लिया गया और अटार्नी जनरल ने जाँच शुरू करने के आदेश दिए। तब कहीं जाकर एक देश तख्ता पलट से बच सका। बोलिविया के अटॉर्नी जनरल ने जुनिगा के खिलाफ आपराधिक जाँच शुरू की। सीएनएन की रिपोर्ट के अनुसार सभी शामिल लोगों की पहचान की जाएगी और दोषियों को अधिकतम सजा दी जाएगी। तो आपने देखा कि कैसे एक देश को तख्ता पलट होने से बचा लिया गया। फिलहाल के लिए हमारी इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। बाकी की और खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। फिलहाल के लिए हमें इजाजत दीजिए।